हलो बच्चों आईए एक प्रस्ट देखते हैं जो कि है यदि एक्स बराबर तीन प्लस अंडर रूट के अंदर आठ तो एक्स स्कॉयर प्लस एक्स स्कॉयर का मान ग्याद कीजिए तो यहां पे एक्स का मान दिया हुआ है थ्री प्लस रूट एट और यहां से हम लोग क्या कर कर लेते हैं यानी हर का परमे करणंन तो तीन प्लस अंडर रूट 8 इसी के अपोजिट से यानि कि 3 माइनस रूट 8 से ऊपर और नीचे मल्टिप्लाई कर देंगे और अब यह मल्टिप्लाई होगा तो वही रहा 3 माइनस रूट 8 और नीचे हुआ तो यहां पर एक लिकाट म a plus b a minus b के जैसा है तो यह हो जाएगा 3 का square minus root 8 का square a square minus b square formula लग गया ओपर बचा 3 minus root 8 नीचे रहेगा 9 minus 8 3 का square 9 और root 8 का square 8 हो जाएगा और यहां बचा क्या 3 minus root 8 और नीचे 1 है तो 1 लिखना ही नहीं है ना तो इस प्रकार से 1 upon x की value 3 minus root 8 और जो x की value है वो है 3 plus root 8 ठीक है अब जिसकी value हमें निकालना है वो क्या है तो कहेंगे x square plus 1 upon x square है यहां से x की value अगर रखा जाए तो यह है 3 plus root 8 और इसका whole square हो जाएगा प्लस यहां पे 1 upon x है इसका square है 1 upon x का मान यह है 3 minus root 8 और इसका भी square ठीक है बास समझ पाए x की जगए यह रखा गया जो दिया धा और एक बटा x जो हमने निकाला था वो रखा है इसका square भी है अब इसका whole square open करते है तो यहां से 3 का square 9 root 8 का square 8 है ना a plus b का whole square तो a square plus b square plus का 2ab तो 2 into a की जगए पे 3 है b की जगए पे root 8 है ठीक है ऐसे ही यहां पे a minus b का whole square open होगा तो 3 का square 9 plus root 8 का square 8 minus का 2 into 3 into root 8 अब देखो तो यहां से यह minus का यह plus का है cancel हो जाएगा और अब इन सब को plus कर लेंगे तो 9 और 9 18 हो जाएगा 8 और 8 16 है ना 17 दुनी 34 हो जाएगा इसका answer बास समझ पाए और इसी question को करने का जो जैसे यहां तक तो हमने किया सही है इसके बाद जो हमने यह किया है इसी को करने का दूसरा भी एक तरीका है वो देख लेते हैं क्या होगा तो यह जो लिखा है x square plus 1 upon x square है ना इसको क्या करते हैं इसमें 2 plus करते हैं 2 minus करते हैं अब इससे क्या होगा, कि यहां से यहां तक जो पूरा है, यह बन जाएगा x plus 1 upon x का whole square, minus का 2, बस मच भाई, और अब इसमें करना क्या x की value रखना है, x है 3 plus root 8, और plus का 1 upon x, इसकी value रखना है, तो यह है 3 minus root 8 का whole square minus 2, और अब यहां से यह और यह cancel हो जाएगा, 3 plus 3 हो जाएगा 6, और 6 का whole square हो जाएगा 36, minus 2 करेंगे, और यह भी आजाएगा 34, इस प्रकार से भी answer वही आ रहा है, जो कि यहां है था,